Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज हम बनाएँगे pillow cover, pleated pillow cover, frill वाला, जो कि बहुत ब्यूटीफुल, बिल्कुल रेडीमेड जैसे लगेगा। तो चलिए आज हम बनाते हैं प्लीटेड pillow cover. उसके लिए ये देखिए, ये सबसे पहले हमें अपने pillow की मेजरमेंट लेनी है, क्योंकि अगर हमने घर में बनाना है तो फिर बिल्कुल फिटिंग का आना चाहिए। ये three twenty three and half इसकी लेंथ है और वेड्थ इसकी फिफ्टीन एंड हाफ। ये सिर्फ दो तरफ से हमें इसकी मेजरमेंट लेनी है, ये मैंने लिख के रख लिया है, twenty three three and half and fifteen and half. अब इसके लिए हम, ये मेरे पास वैसे तो फैब्रिक के छोटे छोटे पीसेस हैं, मैंने पहले भी इसमें से कुछ बनाया था तो ये बचे हुए थे। ये लंबा का लंबा मैंने वो फ्रिल के लिए पहले से पीस निकाल के रखा हुआ है, जो साइड पे फ्रिल लगानी है। ये फोर इंच का चौड़ा पीस हम लेंगे फ्रिल के लिए। और अब ये मेरे पास चार टुकड़े पड़े हुए हैं फैब्रिक के, जो पीसीज हैं। और अब हम इसको काम में लाएँगे, इससे pillow cover बनाएँगे। ये मैं दो pillow cover कट करूँगी, लेकिन बना के मैं आपको एक ही दिखाऊँगी और कट मैं इकट्ठे दो करूँगी, आप ध्यान से देखें। ये सबसे पहले हम इसका ऊपर वाला पार्ट कट करेंगे, जहाँ पे हमने फ्रिल लगानी है। ये देखिए ट्वेंटी थ्री एंड हाफ आया था हमारा लेंथ वाइज, तो हम लेंथ वाइज इसको ट्वेंटी फोर एंड हाफ लेंगे, क्योंकि एक इंच बढ़ा के लेंगे सिलाई में देने के लिए। Twenty four inch, twenty three से ट्वेंटी फोर इंच, एक इंच बढ़ा के। और वेट वाइज भी हम फिफ्टीन एंड हाफ से सिक्सटीन एंड हाफ लेंगे। दोनों तरफ से एक एक इंच को हम बढ़ा देंगे। दोनों तरफ से एक एक इंच बढ़ा के हम इसकी कटिंग कर देंगे। स्केल की मदद से ऐसे पहले निशानी लगाएँगे और फिर हम इसकी कटिंग कर देंगे। ये तो हमारा हो गया ऊपर का पार्ट जहाँ पे हमने फ्रिल अटैच करनी है। अब हम कट करेंगे इसका नीचे का पार्ट। उसके लिए भी हम सेम वही मेजरमेंट लेंगे, लेकिन ऊपर वाला हिस्सा हम बिछा के देखेंगे, क्योंकि जो नीचे वाला हिस्सा है उसको थोड़ा सा लंबा कट करेंगे। ये ऊपर वाला यहाँ तक आया है, ये देखिए, ये ऊपर वाला हमने बिछाया है तो ये यहाँ तक आया है और ऊपर से हम फाइव इंच और लेके नीचे के फैब्रिक का कट करेंगे। नीचे के पार्ट का पाँच इंच बढ़ा के कट करेंगे। ये जब बनेगा तो आपको समझ आएगी कि ये हमने क्यों बढ़ा के लिया है। अब ये दोनों रेडी हैं, नीचे का पार्ट और ऊपर का पार्ट। ये ऊपर का पार्ट मैंने उठा उठा दिया है और अब नीचे के पार्ट का एक और कटिंग क्या हमें करनी है, एटीन इंच पे मार्किंग करनी है। एटीन इंच पे मार्किंग करके इसको भी स्केल से बिल्कुल सीधा ड्रॉ कर देना है लाइन और वहाँ से इसको कट कर देना है। ये जो नीचे का इसका हिस्सा है उसको हम दो हिस्सों में इसलिए डिवाइड करेंगे क्योंकि ऐसे दोनों सिलाई लग के अंदर की तरफ हो जाएँगे और यहाँ से pillow cover डालने के लिए जैसे पॉकेट जैसे होता है वैसे बन जाएगा। ये इसलिए दो हिस्सों में डिवाइड करके ये पीस कट होता है। ये जब मैं सिलाई करूँगी तो आपको पता चल जाएगा ये ऊपर का पार्ट है और नीचे का पार्ट दो हिस्सों में है। और ये है हमारा फ्रिल का हिस्सा। तो चलिए अब हम इसकी सिलाई करते हैं। सिलाई करने के लिए ये सबसे पहले जो ऊपर का पार्ट है मेरे पास फ्रंट का, जिस पे हमने फ्रिल अटैच करनी है, उसको सबसे पहले हमने फैब्रिक को सीधा रख लिया। ये जिसकी हमने फ्रिल बनानी है वो भी मेरे पास दो पीस हैं, तो उसको भी हमने पहले आपस में जोड़ देना है। डबल सिलाई से इसको जोड़ लें। और अब इसको ऐसे शुरुआत करने के टाइम पहले थोड़ा सा अंदर को फोल्ड करें। अब देखिए वो सीधा फैब्रिक है तो ये भी डबल लेयर करके हमने सीधा फैब्रिक रखा है। ऐसे डबल कपड़ा करके लगाने से एक तो फ्रिल बिल्कुल अच्छी लगती है और एक हमें एक्स्ट्रा ऊपर सिलाई नहीं लगानी पड़ती। अब ये अपने हिसाब से आप इसके प्लेट्स डालते जाएं, जितनी जितनी दूरी पे आपको उसको डालना है। कोशिश करें कि बिल्कुल इक्वल आएँ प्लेट्स हमारे।
ये सीधे फैब्रिक पे सीधा बिछा के उसके ऊपर फिर आपको फ्रिल लगानी है, उल्टे फैब्रिक पे नहीं लगानी है। ये देखिए, अब कॉर्नर से मैं आपको बताऊंगी कि कॉर्नर से हमें क्या करना है। ये ऐसे कॉर्नर हम ऐसे टर्न करके बनाएंगे, ध्यान से देखिए। ऐसे ये यू शेप में बिल्कुल गोलाई में आएगा, जैसे रेडीमेड pillow cover में होता है, बिल्कुल वैसे ही इसकी शेप निकल के आएगी। अब आप दूसरी तरफ टर्न होके वैसे ही प्लेट्स डालते जाएं। इसके भी सारे प्लेट्स मैं फिर से आपको कॉर्नर दिखाती हूँ। ये देखिए, कॉर्नर पर पहुँचने से पहले ये प्लेट डाली हमने और ये जो है इसको घुमा देना है ऐसे। बहुत आसान है, एक बार आप लगा के देखें तो आपको आसानी से आ जाएगा। यहाँ से थोड़ी थोड़ी सी सिलाई जो है यू टर्न करनी है हमें, कॉर्नर नहीं बनाना है। और अब यहाँ से जहाँ से हमने बंद करना है वहाँ से भी थोड़ा सा फैब्रिक अंदर को फोल्ड करके और ये इसका लास्ट प्लेट डाल के इसको इसके ऊपर ऐसे ज्वाइन कर देना है। अब ये फ्रिल हमारी बिल्कुल लग चुकी है। ये हमारा ऊपर का पार्ट है। अब हम रेडी करेंगे इसका नीचे का पार्ट। ये आपको पता है कि हमारे पास टू पीस हैं, एक छोटा और एक बड़ा। इसको हमने अब कैसे बनाना है ये मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले नीचे का जो बड़ा पीस है उसका आप ऐसे एक सिलाई लगा के किनारी बना दें। और सेम जो ऊपर का छोटा पार्ट है उसके ऊपर भी वैसे ही किनारी बना दें एक। और अब ये जो दोनों पार्ट्स हैं इनको हमने क्या करना है, ये देखिए, ये सबसे पहले ऊपर का पार्ट जो हमने फ्रिल जहाँ लगाई थी उसको पूरा मेजर करना है कि ये कितना है। ये देखिए ट्वेंटी फोर एंड हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा आ रहा है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम नीचे का पार्ट रखेंगे। ये दो पार्ट हैं तो हमें इसको एडजस्ट करके बिल्कुल ऊपर के पार्ट के जितना ही मेजरमेंट करके इसको निशानी लगानी है। ये देखिए ट्वेंटी फोर एंड हाफ से थोड़ा सा ऊपर। अब ये देखिए जो दो पीस थे ये एक दूसरे के ऊपर इतना पीस आ गया है। तो अब यहाँ से हम इसको पिन की मदद से सिक्योर कर देंगे और सेम दूसरी तरफ से भी वहीं पे हम ऐसे पिन लगा देंगे। अब ये पीछे का पार्ट भी रेडी है, ये यहाँ से ओपन होगा तभी pillow अंदर जाएगा। अब हम उल्टे के ऊपर, सीधे के ऊपर उल्टा रख के फ्रिल वाले हिस्से को पीछे के हिस्से से ऐसे करके जोड़ देंगे। फ्रिल अंदर की तरफ रहेगी और कॉर्नर से हम ये सिलाई शुरू करेंगे। यहाँ से कॉर्नर से स्टार्ट करेंगे और जो फ्रिल की सिलाई थी बिल्कुल उसके ऊपर ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे। ये अब यहाँ पे जब पहुँचा है, ये देखिए यहाँ पे अब जोड़ आएगा, इसके ऊपर हमने तीन चार सिलाई लगानी है, क्योंकि pillow डालते वक्त यहाँ पे थोड़ा ज़ोर लगता है तो ये जल्दी रेडीमेड इसीलिए उधड़ते हैं कि यहाँ पे उन्होंने कच्ची सिलाई लगाई होती है। अब हम घर में बना रहे हैं तो अब हम इसको पूरा पक्का करके बनाएंगे और बाकी की सिलाई सीधी की सीधी हम ऐसे ही ले जाएंगे। वैसे तो डबल सिलाई लगानी चाहिए, लेकिन हम इसके ऊपर अभी लेस भी लगाएंगे तो वो डबल सिलाई वैसे ही हो जाएगी। अब ये बड़ा ध्यान में रखते हुए कॉर्नर निकालना है हमें। जैसे सिलाई नीचे की थी फ्रिल पे, सेम वैसे ही सिलाई को घुमा देना है और ये चारों तरफ ऐसे ही सिलाई लगा के हमें ये दोनों पीसेस को आपस में अटैच करना है। ये फ्रिल अंदर की तरफ ही रहनी चाहिए। जब हम इसको pillow को सीधा करेंगे तो फ्रिल सारी निकल के बाहर आएगी। और अब ऐसे ही ये सारी सिलाई हम लास्ट तक ले जाएंगे। ये फिर से दूसरी तरफ का जोड़ आ गया। यहाँ से भी हमने बिल्कुल पक्का करना है इसको। pillow के नीचे वाले हिस्से के ऊपर बिल्कुल पूरा आना चाहिए, उस हिसाब से इसको एडजस्ट करके ये सिलाई अच्छे से लगाते जाना है।
और अब ये लास्ट सिलाई इसकी, इसको भी बिल्कुल वैसे ही फ्रिल की सिलाई के ऊपर ऊपर लगाते हुए लास्ट तक कॉर्नर तक हमने लेके जाना है। बस ये सिलाई हमारी कंप्लीट है। अब मैं आपको इसको सीधा करके दिखाती हूँ। ये देखिए, अच्छे से इसके कॉर्नर निकालिए। जो तरीका मैंने आपको बताया था अभी कॉर्नर बनाने के लिए, उससे देखिए कि ये जैसे रेडीमेड बिल्कुल चौकोर नहीं होता है pillow, थोड़ा जैसे राउंड शेप में होता है, ये बिल्कुल वैसे इसके कॉर्नर निकल के आए हैं गोलाई में। ये सिर्फ जब प्लेट्स डाले थे, अगर आपने ध्यान से देखा है तो उसकी वजह से ये ऐसे प्रॉपर रेडीमेड pillow cover जैसी इसकी शेप निकल के आई है। अब हम इसके ऊपर अटैच करेंगे ये वाइट लेस, जिससे कि ये और खूबसूरत लगेगा। तो बस जहाँ पे सिलाई है, एक तो वो सिलाई डबल हो जाएगी हमारी, पक्का हो जाएगा pillow cover, और दूसरा ये सुंदर लगने लगेगा। तो उसके बिल्कुल ऊपर ऊपर आपको ये लेस अटैच कर देनी है। ऐसे चारों तरफ ये लेस अटैच कर दें। ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 मिनट लगते हैं pillo cover बनने को, फैंसी डिज़ाइनर pillo cover. और अगर हम मार्केट में लेने जाते हैं तो आपको पता है कितने एक्सपेंसिव, और फिर वो बिल्कुल उधड़ते रहते हैं, अच्छे से बनाए नहीं होते। तो खुद से घर में कोशिश करें, खूबसूरत से प्रिंट लेकर आएँ और अपना एक तो टाइम अच्छे से पास करें और खूबसूरत सी चीज़ें अपने घर के लिए बनाएं, बड़ा अच्छा लगता है। अभी हम लास्ट तक पहुंच गए हैं, तो देखिए लेस को कट करके इसको ऐसे उसके ऊपर ज्वाइन कर दें। ये थोड़ी सी लेस यहाँ से खिंच गई है, तो ये हम वैसे ही इसको नहीं छोड़ेंगे, जो पीस बचा हुआ है उसको उसके ऊपर अटैच कर देंगे। ये देखिए ये अटैच हो गई है।
और ये हमारा pillow cover एकदम से अब कंप्लीट है। चलिए अब हम देखते हैं इसकी फाइनल लुक कि इसकी फिटिंग कैसे आती है हमारे pillow के ऊपर। ये देखिए, ये फाइनल लुक है। कितना प्रिटी लग रहा है, कितना अच्छा फ्लोरल सा प्रिंट लग रहा है इसका। ये देखिए, यहाँ से ये ओपन है pillow डालने के लिए और फ्रंट साइड पे हमने लेस लगाई है। अब हम डालेंगे इसमें अपना pillow, तो देखेंगे इसका फाइनल लुक। ये देखिए, आराम से pillow अंदर जा रहा है। और दूसरी तरफ से इसको ऐसे करके, ये देखिए, अगर आप चाहें तो यहाँ पे एक छोटा सा बटन भी लगा सकते हैं, लेकिन कोई ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि ये इसमें से नहीं निकलेगा। ये वैसे ही प्रॉपर फिटिंग होती है जो खुद से बनाए होते हैं। देखिए कितना beautiful pillow cover ready हुआ है। पंद्रह मिनट लगे हैं ओनली। तो फ्रेंड्स देखिए कितना प्यारा ये pillow cover हमारे पास रेडी होके सामने आया है। कैसी लगी आपको ये वीडियो फ्रेंड्स? अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि मैं और भी खूबसूरत ऐसी चीज़ें आपके लिए लेके आती रहूं। देखिए कितना प्यारा लग रहा है हमारा pillow cover. खुद से घर में बनाएं, अपने घर को सजाएं और सस्ते में चीज़ें खुद से बनाएं। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में।